और वो क्रोस के निसान को उस खुनी डॉल के तरफ करता है और फिर बोलता है दोस्तों कर आपनी गुली बुली और खुनी डॉल होरी टूरी का पार्ट वान और टू अभी तक नहीं देखा है तो पहले आप उस जाकर देख लेजिए वरना पुरी इस्टोरी पुरी तरीके समझ में नहीं आएगा लिंक डिस्क्रिप्सन में है और उपर आये बटन में भी है दोस्तों आपने पिछले वीडियो में देखा था कि वो कुनी डॉल सौन पर हमला कर देती है और जब गुली बुली सौन को ढूनने के लिए जाते हैं तो वहाँ पर सौन की स्कूडर पड़ी हुई रहती है गुली बुली सौन को ढूनने के लिए जंगल के अंदर चले जाते हैं और जब गुली-बुली जंगल के नदर चले जाते तो वहाँ पर सौन की लटकी हुई लास मिलती है। गुली बुली सौन ये ऐसे हाल दीख कर काफी ज़धा रोती हैं और फिर सौन की लास को लेकर अपने घर चले जाते हैं और वहाँ पर सौन को एक डब्बे में बंद कर देते हैं और फिर गुली बुली उस खुनी डॉल को पकड़ने के लिए एक मीट का टुकड़ा लाते हैं और रोड पर रख देते हैं और फिर वह दोनों छिपकर उस खुनी डॉल के आने का इंतिजार करने लगते हैं और अब आगे दिखिए तब ही उस खुनी डॉल के नजर गुली बुली पर पढ़ती है ओई धर गुली बुली भी खुनी डॉल को गुस्से में गुर रहे हैं घुली बुलता तुम्हें क्या लगा तुम हमारे दोस्त को मार कर बच जाओगी वो खुनी डॉल बुलता तुम्हें क्या लगा तुमने हमारे दोस्त को मार कर तुम बच जाओगी हम दोनों तुमारे वह हाल करेंगे कि ये तुमें भगवान भी नहीं बचा पाएगा वो खोनी डॉल बोलती है मैं भी देखती हूँ कि तुम दोनों मेरा क्या बिगाड सकते हो उस खोनी डॉल कितना बोलती ही बुल्ली उस खोनी डॉल पर चलांग लगा देता है लेकिन खोनी डॉल तो बहुत ज़्यादा चलाक निकली वो साइड हो जाती है जिससे कि बुल्ली मुँगे भर जमीन पर गिरता है और उसका पॉसाथ हो जाता है बुल्ली उटकर खड़ा होता है और उस खोनी डॉल से बोलता है चीटिंग करता है तू चीटिंग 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 करता है तू गुल्ली बुल्ली के ऐसे हालत देखकर गुल्ली को काफी तेज गुसा आता है और वो क्रोश के निसान को उस खोनी डॉल के तरप करता है और फिर बोलता है वो खुनी डॉल मुड़ती है और गुली को ही देखने लगती है लेकिन तभी अचानक से वो खुनी डॉल वहां से गायब हो जाती है गुली को लगता है कि वो इस एक्स के निसान के कारण वो खुनी डॉल यहां से डर कर भाग चुकी है और वो काफी ज़ता खुस भी लग रहा है गुली बोलता गुली हमने इसे भगा दिया है हमारी जीत हुई लेकिन गुली पता नहीं क्यों उधर मूँ करकर क्यों खड़ा हुआ है गुली बोलता क्या हुआ बुली तुम कुछ बोल क्यों नहीं रहे हो तुम्हें साप सुंगिया क्या लेकिन गुली अभी भी कुछ नहीं बोल रहा है गुली जोर ची चिलाता है बुली अरे भाइबा इधर देखो दोस्तों आप लोगो क्या लगता है बुली उधर क्या देख रहा है कमिन बोकर में जरूर बताईएगा और फिर तभी बुली अपने सर को गुमाता है बुली की आखे तो पुरा लाल है लगता है कि वो खुली डॉल बुली के सरीर पर कबजा कर चुकी है गुली ये सब देख कर काफी ज़्यदा घवरा चुका है क्यूंकि वो खुली डॉल बुली के सरीर को भी कबजा कर चुकी है और गुली बिलकुल अकिला पड़ चुका है गुल्ली बोलता तुम हमें माप कर दो और गुल्ली के सरीर को छोड़ दो और तुम यहाँ से चले जाओ और इतना बोलकर गुल्ली जंगल के अंदर भागने लगता है और गुल्ली बस बेचारा देखते ही रह जाता है गुली उस प弃ट से मीचे आता है और वो रोने लगता है गुली भूलता मैं पहले क्या करूँगा और बावाग यहाँ पर नहीं है गुली रोही रहा होता है तिभी गुली के कंडे पर कोई हाँत रखता है गुली डर जाता है कहीं वो खुरी डॉल फिर से तो नहीं आ गई और जब गुली पीछे मूल कर दीखता है अरे ये क्या ये तो रॉड है रॉड बोलता है गुली तुम इतने रात को यहां पर क्या कर रहे हो और गुली और सौन कहा है गुली रॉड के सामने रोने लगता है रॉड बोलता है गुली तुम रोम मत मैं तुमारे साथ हूँ तुम मुझे बताओ तुमें क्या प्रॉबलम है गुली रॉड को सौन के पास लेकर जाता है रॉड बोलता है ये सौन को क्या हुआ कहीं सौन मर तो नहीं गया गुली बोलता है सौन की ऐसी हाल कोई या और नहीं बलकि कुनी डॉल ने किया है रोड बोलता है मैं भी इस कुनी डॉल के बारे में बहुत सुना हूँ और मैंने ये भी सुना है कि इसका घर जंगल के बीच यो बीच है गुली बोलता है उस कुनी डॉल ने सौन की ऐसी हाल तो की है और बुली को अपने साथ लेकर गई है रोड बोलता है मैं सौन को एक मिनट में ठीक कर सकता हूँ गुली बोलता हूँ कैसे रौड रौड बोलता गुली जो तुम्हारे हाथ में X का निसान है वो तुम मुझे दे दो और फिर रौड गुली से उट X का निसान लेटता है और Son के तरफ करता है अरी ये क्या ये तु सच में Son ठीक हो गया है गुल्ली बूलता हुआ रोड, तुमने तु सच में सौन को ठीक कर दिया, बस तु मेरी एक और मदद कर दू, बुल्ली को बचाने में रोड बूलता गुल्ली और सौन, तुम दोनों चिंता मत करो, हमें जल्दी जल्दी बुल्ली को बचाना होगा नहीं तो वो खुनी डॉल, गुल्ली को माँ डालेगी सौन बूलता तो हम लोग क्या करे रोड रोड बूलता हमें और देर नहीं करना चाहिए हमें जल्दी चल्दी उस खुनी डॉल के घर के पास पोचना होगा तुम लोग जल्दी से मेरे पीछे आओ और फिर गुल्ली, सौन और रोड तीनों निकल जाते हैं बुल्ली को बचाने के लिए तो दोस्तों आखिर कर क्या होगा बुल्ली का क्या गुल्ली, रोड और सौन ये तीनों बचा पाएंगे बुल्ली को या फिर ये तिनों भी उस खुली डॉल के हाथों मारे जाएंगे ये सब हम देखें किस वीडियो के पार्ट 4 में अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल पे नए है तो चैनल सब्सक्राइब करना मत बुलिएगा और ये है को साउट आउट जिनों ने मारे पिछली वीडियो में कमेंट किया था अगर आप भी चाहते हैं कि मैं आपको साउट आउट दू तो इस वीडियो के नीचे एक अच्छा सा कमेंट जरू कर दे तब तक के लिए बाई बाई